हाय फ्रेंड्स, मैं Ritu Nagpal. देखिए आज आपके लिए एक और डिज़ाइन लेकर आई हूँ। ये डिज़ाइन दस फंदों का डिज़ाइन है। बेसिकली आपने जो है दस को डिवाइड करते हुए जाना है अपने स्वेटर पे। जेंट्स के स्वेटर पे बहुत अच्छा लगता है वैसे ये। बॉयज़ के जो छोटे बॉयज़ है, जेंट्स है, उनके स्वेटर पे बहुत अच्छा दिखता है ये। ये देखिएगा इस तरीके से बनता है। चलिए मैं आपको बताने जा रही हूँ कि हम इसे किस तरीके से बना सकते हैं। जस्ट दस फंदे हैं जिन्हें हमने रिपीट किया है। अब आप अपने स्वेटर पे डालोगे तो उसे ध्यान रखिएगा, सेंटर के आपने ये जो है आठ फंदे आपने जो है पहले सेंटर से लेने हैं, उसके बाद आधे यहाँ जाएंगे और आधे यहाँ जाएंगे। इस चीज़ का आप अपने स्वेटर में डिज़ाइन डालते हुए ध्यान रखिएगा। चलिए आपको दिखाने जा रही हूँ कि ये किस तरीके से हम इसे बना सकते हैं। अब देखिए फंदे डाल के एक लाइन तो मैंने उल्टी की है, धागा डबल किया है तो मैं जो है नौ नंबर की सिलाई से इसे बना रही हूँ। अब देखिएगा पहले पहला फंदा तो मैं उतारूंगी। अब चार फंदे हम उल्टे लेंगे, एक दो तीन चार। अब देखिए चार फंदे उल्टे लिए, धागा आगे किया। अब एक दो तीन, ये तीन फंदे छोड़ के जो चौथा फंदा है ये वाला, इसे हमने इस तरीके से लेना है। देखिएगा ये लिया आपने ऐसे, इसमें से आपने इस तरीके से इसमें से आपने इस तरीके से ऐसे निकाला। अब ये तीन फंदे हमें सीधे बनाने हैं, एक दो तीन। तो देखिए ये फंदा हमारा ऐसे आया। अब ये चार फंदे उल्टे हैं, चार ये बनाए, दो फंदे हमें सीधे बनाने हैं। तो देखिएगा ये हमारे जो दस फंदे हैं वो है। अगेन चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। अब देखिए मैंने जितने फंदे डाले हैं उसका सेंटर मेरे पास ये आया है, तो मैं सेंटर में जो यहाँ दिखाया आपको उस तरीके से करूँगी। धागा आगे किया, ये तीन फंदे एक दो तीन छोड़ने के बाद चौथे फंदे पे मैं इस तरीके से सिलाई डालूंगी और पहले इस वाले फंदे को हम बनाएंगे ऐसे।
ये देखिए, अब ये तीन फंदे भी सीधे बनेंगे, एक, दो, तीन। अब देखिएगा ये हम सेंटर में आए, जहाँ भी जो भी स्वेटर आप बना रहे होंगे या जिसके लिए भी, वहाँ के जब आप सेंटर में आएंगे तो ये जो चीज़ मैं बता रही हूँ वो सेंटर में आएगी। अब यहाँ पे ये तो इस तरफ जा रहा था, अब इस तरफ जाना है हमने, तो बैक साइड से ये पहला फंदा छोड़ के बाकी तीन फंदों को मैं इस सिलाई पे ऐसे लूँगी। देखिएगा, ये देखिए तीन फंदे लिए मैंने। अब इस एक फंदे को और साथ में तीन फंदों को उतार दिया, फिर ये फंदा मैंने इस पे ऐसे लिया। अब ये तीन फंदे इस तरीके से चढ़ाए, अब इन्हें हम सीधा बना देंगे। तो अब देखिए ये सेंटर में आपने एग्जैक्टली ऐसे ही आठ फंदे करने हैं। अब इन आठ फंदों के बाद हम चार फंदे सी उल्टे करेंगे, एक, दो, तीन, चार। धागा आगे किया आपने। अब देखिएगा यहाँ पे जब हम कर रहे थे तो छह फंदे हम ये मूव करने के बाद दो सीधे कर रहे थे, लेकिन अब हम यहाँ की तरफ जाना है, इधर की तरफ, तो हम पहले दो फंदे सीधे बनाएंगे, फिर ये वाला फंदा हमें इन तीनों के बाद बनाना है। तो बैक साइड से आप तीन फंदे इस तरीके से पकड़ेंगे, ऐसे उतार दीजिएगा इस तरीके से, ये वाला फंदा ऐसे वापस लेंगे। अब ये तीन फंदे वापस, एक, दो, तीन, और इन्हें हम सीधा बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। तो देखिए सीधे फंदे छः हो गए, पहले दो किए फिर चार, अगेन चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, और ये लास्ट का। आ जाइए उल्टी लाइन पे। उल्टी लाइन हमेशा उल्टी ही जाएगी, तो मैं बार-बार आपको नहीं बताऊंगी। अब ये देखिए उल्टी लाइन है हमारी, तो इस तरीके से किया आपने, और ये ऐसे पूरी लाइन उल्टी बनानी है आपने।
ये देखिएगा, अब आ गए हम सीधी लाइन पे। अब देखिए क्या करना है। पहला फंदा उतारा, पहले हमने यहाँ पे चार फंदे उल्टे करे थे, अब हम तीन फंदे करेंगे। एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा आगे किया। ये जो उल्टा फंदा है ये हमें सीधा बनाना है और इसके बाद के छः फं, पांच फंदे और, यानी कि जो सीधे छः थे वो छः ही रहेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो देखिए छः फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ। अब चार फंदे उल्टे, सिर्फ साइड में हम इधर को खिसका रहे हैं, बीच में जितने फंदे चार और छः है वो चार और छः ही रहेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा आगे करके अब जो ये हमने सेंटर में आठ फंदे बनाए थे इसके साथ में दो फंदे और सीधे बनेंगे, तो ये फंदे हमारे दस होंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये एक उल्टा फंदा दस। ये देखिएगा, अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा आगे करके छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर धागा अपनी तरफ। अब देखिएगा तीन फंदे उल्टे, जो हमने यहाँ पे तीन किए थे यहाँ पे भी उतने ही रहेंगे लास्ट में। एक, दो, तीन और ये लास्ट का फंदा। उल्टी लाइन पूरी उल्टी करेंगे आप इस तरीके से, उल्टी लाइन पूरी उल्टी करेंगे। अब देखिए उल्टी लाइन पूरी हो गई। अब आप देखिए इस तरीके से दिख रहा है। अब वही है प्रोसीजर, वही है कि हमें ये थोड़ा सा खिसकाते हुए जाना है। अब ये हमने चार लाइंस पूरी कर ली, अब हम पांचवी लाइंस पे हैं। देखिए ये उतारा, अब तीन किए थे, अब दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक और एक दो, छह फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिए फिर चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब यहाँ पे हमारे बीच में बारह फंदे सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। तो देखिए ये बारह फंदे सीधे आए, अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अगेन अब दो फंदे उल्टे और ये लास्ट का फंदा। तो देखिए इस तरीके से बन रहा है ये। पलट के उल्टी लाइन पूरी उल्टी करेंगे आप, पूरी लाइन उल्टी जाएगी। चलिए आगे हम उल्टी लाइन पूरी उल्टी करके सीधी लाइन पे। अब देखिएगा ये उतारा, अब एक फंदा उल्टा। अब देखिए हमें यहाँ पे जो हमने यहाँ किया था, इस एक फंदे को तीन के उधर किया था, अब हमें यहाँ भी वही करना है। यानी कि ये करने के बाद हमने चार लाइंस बनाई, उसके बाद हमें फिर ऐसा ही करना है। तो यानी कि ये तीन फंदे के बाद वाला फंदा ऐसे इसे बनाएंगे और फिर हम तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन। अब दो फंदे सीधे, अगेन धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा वापस। अब फिर यहाँ भी हमें वही ट्विस्ट देना है। ये तीन फंदों के बाद वाला ये वाला पहले बनाना है इस तरीके से, और फिर ये तीन फंदे सीधे बनाने हैं, एक, दो, तीन। देखिएगा अब दो फंदे सीधे। अब ये देखिए यहाँ पे हमें यहाँ को खिसकाना है, थोड़ा सा यहाँ पे ट्रिकी है तो आपको बताना चाहूँगी। ये वाले फंदे इधर को जा रहे हैं, ये आप देख रहे होंगे इस तरीके से। तो हमें यहाँ पे देखना है कि इन चार उल्टों में से हमें इसमें एक सीधा लेना है। तो हमें ये वाले फंदे हैं, ये चार उल्टे होंगे। तो यहाँ पे आप इस तरीके से रखिएगा। अब इन तीन फंदों में से ये वाला फंदा यहाँ जाएगा और ये दो फंदे सीधे बनेंगे, तो ये दो हमारे उल्टे बनेंगे। इस चीज़ का थोड़ा सा आप ध्यान देंगी तो ढंग से हो जाएगा। अब दो उल्टे किए, यहाँ पे ऐसे करके देखिएगा, फिर दो सीधे किए।
अब ये फंदा हमें इन तीनों के बाद बनाना है। तो बैक साइड से आप तीनों फंदों को इस तरीके से लेंगे, अब उतार देंगे और इस वाले फंदे को ऐसे लेंगे, फिर तीन फंदे वापस। अब इन्हें हमें सीधा बनाना है, एक, दो, तीन और ये चार। ये देखिए, फिर चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब धागा आगे करके दो फंदे सीधे, फिर इस फंदे को इन तीनों के बाद बनाना है। तो बैक साइड से ऐसे लेंगे आप, उतार देंगे, इस वाले फंदे को पहले लेंगे ऐसे, फिर तीन फंदे लेंगे, एक, दो, तीन, और इन चारों को हम बना देंगे। अब देखिए एक फंदा उल्टा, पूरा बराबर दोनों तरफ वही चलेगा, ये लास्ट का फंदा। अब आपने उल्टी लाइन पूरी उल्टी करनी है। अगेन हम जो हम ऐसे ट्विस्ट मार रहे हैं, अब हम चार सिलाइयों बाद दोबारा ये ट्विस्ट मारेंगे। तब तक हम जैसे बना रहे थे खिसकाते हुए वैसे ही बनाना है। अब उल्टी सिलाई तो पहले पूरी उल्टी जाएगी। अब देखिए उल्टी लाइन करने के बाद हम फिर सीधे पे आ गए। अब अगेन पहला फंदा उतारेंगे। अब आप ये देखिए यहाँ पे एक फंदा उल्टा बचा था, तो अब ये हमें सीधा करना है, यानी कि छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः फंदे सीधे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अगेन धागा आगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब यहाँ हम चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। धागा आगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अगेन छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, और ये लास्ट का फंदा। अब उल्टी लाइन आप पूरी उल्टी ही करेंगे।
देखिए उल्टी लाइन करने के बाद हम फिर सीधे पे आए हैं। अब ये फंदा उतारेंगे। अब यहाँ पे देखिएगा ये जो है पहले छः सीधे बन रहे थे, अब पांच ही सीधे बनेंगे और ये जो है ये उल्टा बनेगा, यानी कि पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, धागा आगे, छः फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः, धागा अपनी तरफ, छः फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, फिर छः सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः, फिर छः चार उल्टे, एक दो तीन चार। अब पांच होंगे सीधे और ये लास्ट का फंदा, इस तरीके से ये बनेगा। अब ये पांच सीधे और ये लास्ट का फंदा। उल्टी सिलाई पूरी उल्टी ही करेंगे हम। देखिए उल्टी लाइन करके हम फिर से सीधे में आ गए। देखिएगा इस तरीके से ये डिज़ाइन दिख रहा है, बहुत अच्छा चढ़ता है जेंट्स के स्वेटर पे। अब ये उतारने के बाद हम चार सीधे करेंगे, एक दो तीन चार। तो देखिए ये चार लाइंस हो गई। अब हमें फिर से जैसे हमने ट्विस्ट यहाँ पे करते आए हैं वैसे ही करना है। तो इसे उतारेंगे, चार लाइंस नहीं बनानी है, यहाँ पे हमें ट्विस्ट करना है। तो देखिए ये तो मैं सीधे ही करूँगी, एक दो तीन चार हमने सीधे बनाए, धागा अपनी तरफ, चार उल्टे, एक दो तीन चार। अब ये चौथा फंदा इन तीन से पहले बनाना है, जैसे अभी तक करते आए हैं वैसे ही इस तरीके से। फिर ये तीन फंदे बनाने हैं।
साथ में हमें दो फंदे भी सीधे बनाने हैं। अब देखिए यहाँ पे हम ये फंदे उल्टे करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब ये जो उल्टे फंदे हैं ये हमारे पास देखिएगा दो, दो चार, दो छः, छः फंदे हैं। अब पहले इसे बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे हमने उल्टे बनाए, धागा आगे करेंगे, दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, धागा अपनी तरफ, अगेन तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा वापस, छः फंदे, दो फंदे सीधे। अब फिर वही ट्विस्ट करना है, ये वाला फंदा इन तीनों के बाद बनाना है। इस तरीके से हम उतारेंगे तीन फंदे, ऐसे लिया, इसे लिया, इसे वापस। अब इन चारों को बना देंगे, एक, दो, तीन, चार। अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये लास्ट का फंदा। अब उल्टी लाइन पूरी हमारी उल्टी ही जाएगी। चलिए देखिए उल्टी लाइन हो गई। अब आ गए हम फिर से सीधी लाइन में। अब ये उतारने के बाद तीन फंदे सीधे हैं, एक, दो, तीन, फिर चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा आगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब ये सेंटर के दो फंदे सीधे ही करेंगे हम, फिर अगेन चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, देखिए छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब ये तीन फंदे सीधे और ये लास्ट का फंदा।
उल्टी लाइन पूरी उल्टी जाएगी। तो देखिए उल्टी लाइन करने के बाद अब हम सीधी लाइन पे आ गए हैं। चलिए अगेन ये उतारा, अब दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, छः फंदे सीधे, फिर चार फंदे उल्टे, दो तीन चार और ये पाँच, पाँच फंदे उल्टे आए हैं। देखिए यहाँ पे सेंटर के दो फंदे सीधे, अगेन धागा अपनी तरफ, पाँच फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच, फिर छः फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। अब ये लास्ट के दो फंदे सीधे और ये लास्ट का, ये देखिएगा उल्टी लाइन पूरी उल्टी जाएगी। अब देखिएगा उल्टी लाइन पूरी हो गई। अब एक दो तीन चार पाँच छः, अभी एक बार और हमें करना है इसी तरीके से सेम जैसे हम इधर को करते हुए जा रहे हैं। और उसके बाद हम इन दो लाइंस के बाद हम फिर वैसे ही करेंगे जैसे हमने यहाँ पे किया था। तो आप ये देखेंगे ये इस तरफ खिसक रहा है, ये इस तरफ जा रहा है और सेंटर में से फिर हमारा बनता हुआ जा रहा है। तो चलिए बता देती हूँ पहले मैं आपको। एक उतारा, एक सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ, अब एक सीधा किया, चार उल्टे, एक दो तीन चार, छः सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः। अगेन धागा अपनी तरफ किया आपने और यहाँ पे पहले हमें ट्विस्ट करना है, इन छः फंदों पे हमें ट्विस्ट करना है। तो ये देखिए ये उतारेंगे आप, ये चार फंदे उल्टे के बाद हमें यहाँ पे ट्विस्ट करना है। यहाँ किया था दो लाइन, चार लाइंस की, अब ट्विस्ट करना है। चौथा फंदा सीधा बनाएंगे, और फिर तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन। अब दो फंदे सीधे। अब देखिए ये एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः फंदे उल्टे, धागा आगे, दो फंदे सीधे, अगेन छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। ये देखिएगा इस तरीके से दिख रहा है आपको। अगेन आप दो फंदे सीधे। अब ये फंदा हमें इन तीनों के बाद में बनाना है, तो आप इस तरीके से इसे उतारेंगे, ऐसे ये लेंगे। ये आपने हर चार सिलाइयों बाद प्रोसीजर करना है। अब ये चार सीधे, फिर चार उल्टे, ये लास्ट का फंदा सीधा और ये लास्ट। उल्टी लाइन तो पूरी उल्टी करेंगे हम। अब देखिए उल्टी लाइन पूरी हो गई। ये देखिएगा आप इस तरीके से दिख रहा है ये डिज़ाइन। अब देखिए क्या करना है, ये चीज़ तो देखिए यहाँ खिसकती जाएगी, जैसे मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, अभी तक आपको समझ आ गया होगा कि ये साइड यहाँ जाएगी, ये साइड यहाँ जाएगी। अब जो सेंटर के ये दो फंदे दिख रहे हैं, जैसे हमने यहाँ फर्स्ट लाइन पे इस तरीके से ट्विस्ट किया था, तीन फंदों के ये वाला फंदा तीन फंदों के इधर बनाया था और सेंटर का ये फंदा तीन के इधर, उसी तरीके से हम यहाँ पे भी अब करेंगे। ये फंदा हम इन तीन के इधर बनाएंगे और ये फंदा इन तीन के इधर बनाएंगे और बाकी प्रोसीजर सेम रहेगा जैसे चलता आ रहा है। जो हम यहाँ को खिसकाते जा रहे हैं और ये इस साइड जा रहा है वो एज इट इज़ रहेगा। तो चलिए एक बार बता देती हूँ आपको मैं, फिर आपने इसे दोहराना है। ये उतारा, अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, अगेन छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिएगा अब ये छः फंदे सीधे के बाद हमें चार फंदे उल्टे बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार। अब देखिए यहाँ पे ये चार उल्टे बनाने के बाद ये तीन उल्टे बचे हैं। ये वाला फंदा अब हमें यहाँ करना है जैसे अभी तक करते आए हैं। ये देखिएगा ये वाला फंदा इस तरीके से पहले बनाएंगे, फिर ये तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन।
अब ये फंदा इन तीन के बाद बनाना है। तो बैक साइड से तीन को लेंगे आप ऐसे, उतारेंगे, फिर इसे लेंगे और इन्हें लिया। अब सीधा बनाएं इन चारों को, ये देखिए। अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अगेन चार फंदे उल्टे, ये देखिए। आप उल्टी लाइन पूरी उल्टी करेंगे। अब देखिए ये उल्टी लाइन करने के बाद यहाँ पे मैं सीधी लाइन में आई हूँ। अब आप देखेंगे, ये देखिए जैसा हमने यहाँ पे किया था एग्जैक्ट यहाँ पे ऐसे ही आ रहा है। देखिए अब वही प्रोसीजर सेम है आपका, आपको यहाँ ये खिसकाते हुए जाना है और यहाँ से हम दूसरा शुरू कर रहे हैं, तो जैसे ये आपका हुआ वैसे यहाँ से ये शुरू हुआ है दूसरा। तो इसी तरीके से इसे अब आप करते हुए जा, जाएंगे। ये लास्ट लाइन मैं आपको बता रही हूँ, उसके बाद इसी चीज़, इन्हीं चीज़ों को आपने रिपीट करते हुए जाना है। अब देखिए ये उतारने के बाद अब तीन ही फंदे उल्टे बनेंगे, पहले चार बने थे, अब तीन ही बनेंगे, एक, दो, तीन, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब देखिएगा पहले ये आठ फंदे थे, अब दस फंदे सीधे बनेंगे। जैसे पहले हमने नीचे किया एग्जैक्ट वैसे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस, ये देखिएगा। फिर चार उल्टे, छः सीधे और चार उल्टे, चार क्या तीन ही उल्टे आए देखिए, और ये लास्ट का फंदा। तो देखिएगा ऐसे ही आपने जस्ट इसे करते हुए जाना है और इसे दोहराते हुए जाना है। तो इतना बढ़िया सा डिज़ाइन ये जेंट्स के लिए, जेंट्स स्वेटर के लिए या बच्चों के जो स्वेटर में हम डालते हैं उसके लिए आप इस डिज़ाइन को डाल सकते हैं। बहुत इजी डिज़ाइन है, कोई मुश्किल नहीं है। जस्ट थोड़ा सा रिमाइंड रखना है आपने कि ये इस तरफ जाएगा और ये इस तरफ जाएगा, बस वही देखना है। बाकी बहुत बढ़िया डिज़ाइन है ये। Thank you.